So, hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज मैं बहुत जादा परसनल टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वैसे तो ये वीडियो गर्ल्स टॉक के उपर है बट ज़रूरी नहीं है कि इसको सिफ लड़किया ही देखें लड़के भी इस वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि सबकी लाइफ में लड़की तो आनी ही होती है और अल्रेडी होती भी हैं सबके पास मम्मियां होती हैं, सिस्टर होती हैं इवन आगे चल कि उनको वाइफ गर्फरेंड सम मिलती हैं तो उनके बारे में उनको जानना बहुत ज़ादा जरूरी है जिससे उनकी बहन, उनकी ममी, उनकी गर्फरेंड उनकी वाइफ बहुत ज़्यादा कमफोर्टिवल हो सकने अपने हस्बेंड के साथ अपने friends के साथ क्योंकि बहुत सी बार यह देखा जाता है कि हम husband wife होकर भी एक दूसरे को अपनी बहुत सारी personal बाते शेयर नहीं कर पाते ये वीडियो थोड़ी सी personal है मतलब क्योंकि मैंने सरी की वीडियो पहले शूट नहीं करी बहुत सी बार मैंने इस topic के उपर बात करी है बट आज मैं बहुत जादा डीपली बात करने वाली हूँ क्योंकि मुझे कही न कहीं लगता है कि बहुत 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 जादा ऐसी चीज़े हैं जो आज तक लोगों को नहीं पता इसपेशले जो teenage boys होते हैं उनको तो कुछ पता ही नहीं होता अपने बारे में जिसकी वज़े से आगे चलको इनको काफी जादा दिक्कतों को सामना क पताती वो और चाती है कि वो उन चीजों को छुपा कर रखें मैं अपनी मॉम की बात नहीं कर रही है मेरी मम जो है एजुकेटिट थी तो उनको बहुत सारी चीजों का पता था इसलिए कुछ चीजे मुझे तो पहले ही पता चल गई थी उसी के कारणा जे दिन है कि मैंने की रिसर्क की हुई है कुछ टॉपिक पर हम 2 चीजों के पास जाते उनसे बातचीट करते हैं इतनी डॉक्तर की वीडियो दिए टेकते हैं तो हमें पता है बनको लोग बारे में देखना नहीं चाहते वह मेरी वीडियो को ही देकर तसलिक आए करेंगे फिर भी कुछ और सर् नहीं करनी पड़ी, तो मैं भी नहीं चाहूंगी कि आगे कुछ ऐसी लड़किया हैं, उनको एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ें, क्योंकि कितनी तो ऐसी हैं, इवन जो काफी एज ही हैं, बतलब बच्चों को डिलीवर कर चुकी हैं, फिर भी उनको बहुत सारी चीजों के ब हम गर्ल्स हैं, हम बहुत जादा स्ट्रॉंग होती हैं, लोगों को सिफ इतना दिखता है कि हम बहुत जल्दी रो जाती हैं, हम बहुत जादी डर जाती हैं, मतलब इन सब चीजों से वो हम लोगों को जज कर लेते हैं, बट इस चीज से आप हम लोगों को जज नहीं कर सकते क्योंकि कितनी सारी problems ऐसी हैं जो सिफ हम girls ही solve करती हैं हम लोग ही उनको समझ सकती हैं उनसे overcome कर सकती हैं जैसे सबसे बड़ी जो हम लोगों को problem लगती है है नहीं है बट problem तो लगती है माहिने में एक बार जो हमें face करनी पड़ती है वो है periods period जैसी जो एक चीज बनाई है भगवान ने वो हम गल्स को ही face करनी पड़ती है बच्चे को deliver करने जैसी एक बहुत बड़ी चीज जो बनाई है भगवान ने वो भी हमें deliver करनी पड़ती है लेकिन फिर भी कहा जाता है कि हम लोग कमजोर है बट कमजोर सी वो लोग समझते हैं कुदको जिसको इनकी proper knowledge नहीं होती तो उसी knowledge के लिए मैं आज आप लोगों के सामने आई हूँ जिससे आपको इस topic पर proper knowledge हो कि periods exact हैं क्या मतलब सच में जैसे लोग कहते हैं गंदगी है गंदा खून है या फिर बहुत सारी गलत बाते कहते हैं सच में वो ऐसा है या ऐसा नहीं है ऐसा कुछ नहीं है सच में periods आपके एक body की क्रिया ही है जो हर girls हर lady को होती है और ये कितनी important है तो ये तो आप लोग समझते ही हो क्योंकि जिन girls को ये periods नहीं आते हैं वो आगे चल कर मा नहीं बन सकती ये sign होता है जिस वक्त हमारे period स्टार्ट हो जाते हैं ये sign होता है कि हमारी body तयार हो गई है मा बनने के लिए ठीक है तो periods बहुत जादा important हैं तो इसलिए हमें इनकी value करने चाहिए इनसे बाहर नहीं भागना चाहिए कुछ points आज मैं आप लोगों के सामने clear करने वाली हूँ जो कभी मेरे मन में भी थे तो मेरे पास तो दूर करने के लिए दो दो लोग थे बट जिन लोगों के पास उन problems को solve करने के लिए लोग नहीं है तो उनके लिए मैं ये video बना रही हूँ तो सबसे पहला points जो है वो ये है कि क्या periods कोई बिमारी है जिसको हम दवा लेके रोक सकते हैं तो नहीं इसका जवाब नहीं है periods कोई ऐसी बिमारी नहीं है जिसको हम दवाई लेके ठीक कर ले वो एक natural process है जो हमारी body में होना जब शुरू हो जाता है उसके बाद 40-45 की age तक होता ही है उससे पहले आप दवाई लेके उसको बंद नहीं कर सकते और नहीं ऐसा हमें सोचना चाहिए क्योंकि वो हमारे शरीय की पूरी प्रकरती को ही बिगार देगा तो जो दूसरा point है वो ये है कि जो period का blood होता है वो pure होता है, साफ होता है या फिर गंदा होता है जैसे बहुत से मैंने यूट्यूब वीडियो देखी है जिनमें वो बोला जाता है कि हमारी body का गंदा खून है तो उसको ऐसे निकाल देना चाहिए, ऐसे कर देना चाहिए, वैसा कर देना चाहिए बट नहीं, ये एक pure खून होता है, इसी blood से आगे चलके एक baby बनता है तो आप कुछ सोच सकते हो, जिससे मैं बनी हूँ, जिससे आप लोग बनी है, जिससे पूरी प्रकरती बनी है तो क्या वो किसी गंदे खून से बनी है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता पीरियर्ट जो है, बिलकुल pure blood होता है, हमें उससे बहुत जादा घिन नहीं करने चाहिए क्योंकि वो चीज हमारी शरीर का हिस्सा होता है इसरा point जो है, वो क्या होता है, कि बहुत सी बार जब लेड़कियों को starting में periods आते हैं साथ में पिच्चर भी लगाऊंगे, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए जब हम लोग पैदा होते हैं, एक लड़की जो पैदा होती है, तभी उसकी बॉड़ी में एग होते हैं तो एक एग हमारी ओवरी में से निकल के फरलोपियन ट्यूब में आता है, उसके बाद अगर उसको स्पर्म मिलता है और वो फर्टिलाइज हो जाता है तो वो एक जाएगॉड बनके आपके यूट्रस में चिपक जाता है, तो यूट्रस में चिपकने के लिए अब कोई भी चीज है हम अगर कहीं लेटते हैं तो हमें सॉफ्ट चीज चाहिए होती है इसी तरह से यूट्रस में एक लाइनिंग क्रियेट होती है, बहुत सॉफ् मतलब वो होती है बट उस समय के लिए तो वो बच्चे के लिए मोटी लाइनिंग ही है एक गददा है जिसके ओपर उसको आके बैठ जाना है चिपक जाना है तो जब ऐसा नहीं होता हमारा एग जो है फटिलाइज नहीं होता बट एग के वापस जाने का जो रास्ता है वो वो लाइनिंग आपकी periods के लिए एक दिवार का काम करती है कि लाइनिंग बन गई है इसके उपर आपका एग जिपक जाएगा आपसे आपको periods नहीं होगे सबको पता है जब हम conceive कर लेते हैं तो periods नहीं होती है ठीक है बट जब हमारा जो एग फटिलाइज नहीं हुआ तो हमारे जो माइन को तुरन सिगनल जाएगा कि एग फटिलाइज नहीं हुआ है पीरियट्स आने है वो लाइनिंग दीरे दीरे टूटनी शुरू हो जाती है गिरने शुरू हो जाती है वो गद्दा दीरे दीरे निकलना शुरू हो जाता है तो एग जो है वो बलड के थूरू उस लाइनिंग के साथ बॉड़ी से बाहर निकलता है इसलिए जो पीरियट् क्यांद कि बिल्कुल फीज उरत नहीं है जो आपके पीरियट्स होते हैं अपके यूट्रेस की लाइनिंग और वो एग होता है जो फटिलाइस नहीं हुआ होता है कि बहुत सी girls कहती है कि periods में उनको बहुत ज़्यादा smell ऐती है उस blood से मतलब इतनी ज़्यादा smell आती है कि आसपास के लोगों को यह पता चल जाता है कि उनको periods हुए है तो मैं आपको बता दू period के blood से कभी भी कोई smell नहीं आती वो smell होती है आपकी जो आप market में बने use pad करती हैं जैसे वो blood आपका pad पर गिरता है वो gel में convert हो जाता है और oxygen के समपर्थ में आती है उसमें bacteria बनने शुरू हो जाते हैं उसकी वो smell होती है और gel की वो smell होती है periods के blood की कोई smell नहीं होती या फिर आप लोगों ने आजकल देखा होगा बहुत से जो पैट से आपके वो हलकी से fragrance के आने लगे हैं जिससे हमें बहुत जादे irritation फील ना हो ठीक है तो periods के blood में आपके कोई smell नहीं होती तो आप लोग यह मस सोचे कि आपके periods में से बहुत सादा smell आ रहे है periods के blood में कभी smell नहीं आया करती और जो last point में आप लोगों से clear करना चाहती हूँ वो है periods pain सबको दर्द होता है किसी को कम होता है किसी को जादा होता है बढ़ periods में जरूर होता है पर वो pain होता क्यों है इसा क्या है जो हमारी body में पेन करता है आप समझ सकते हैं आपको सोचिए कोई एक चीज है अगर उसमें से कोई बहुत बड़ी चीज और गोल सी कोई चीज है उसके अंदर कोई चीज फस जाएगी ठीक है माना आपके balloon है अगर उसमें से वार निकालनी होगी तो आपको बड़ून की हवा कुल निकालनी हो been तब ही तो वो चीज आप उसमें से निकाल पह tagged को रही कि अपकी बाड़ी को सीगनल मिल गया है उसको व परडिलाइज नहीं हुआ है तो जिस टाइम आपका uterus squeeze होकर उस एग और उस lining को बहार निकाल रहा होता है तो वह इस तरीके से खुद को squeeze करता है तो आपकी body में बहुत जादा पेन होता है तो वह pain आपके uterus squeeze होने का होता है और किसी चीज का नहीं होता उसके लिए बहुत सारे बहुत सारे रेमिडीज आप लोग यूज कर सकते हो, आप थोड़ा सा बॉयल वाटर पी सकते हो, अपनी पेट पर गरम पानी की बॉटल रख सकते हो, होट वोटल जिसको बोलते हैं, लेवन्ट रोल की मसाज कर सकते हो, और सबसे जो फाइनल तरीका है वो है, अप मैफवाल वाली टैबलेट ले सकते हो, वो बहुत अच्छी है पीडियर स्पेइन के लिए, तो आइ विश आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फोर्मेटिव लगी होगी, कुछ आपने जरूर सीखा होगा, इस सीरीज में मैं और भी ज्यादा वीडियो आप लोगों आप लोगों के लिए लेकर आने बाली हूँ, आइविश आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर जरूर कीजिएगा